Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत तक वीडियो को आप देखेंगे तो ज़रूर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न है आपका, बयालीस छात्राओं की कक्षा में सुधा का क्रम ऊपर से सोलहवां है, इसका क्रम अंत से कितना होगा? देखिए टोटल कितने छात्र हैं? बयालीस, और सुधा का जो क्रम है ऊपर से सोलहवां है, तो टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने छात्र दोस्तों? बयालीस। ठीक है, सुधा का क्रम ऊपर से, ऊपर से मतलब यहाँ से, सुधा का क्रम ऊपर से कितना है दोस्तों? सोलहवां है। ठीक है, अब देखिए टोटल छात्र यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने हैं? बयालीस हैं। क्लियर। और ऊपर से सुधा का जो क्रम है कितना है? सोलहवां है। अब मैं आपको एक बात बता दूं, इसका क्रम अंत से कितना होगा ये पूछ रहा है। देखिए जब यहां से लेके यहां तक सोलह हैं, टोटल हमारे पास बयालीस हैं, तो यहां से लेके यहां तक दोस्तों कितने बचे? ठीक है, तो मैं टोटल बयालीस में से इस सोलह को घटा दूंगा। क्लियर, मैंने बयालीस में से सोलह को घटा दिया, कितना बचेगा? आप कहेंगे बयालीस में से सर सोलह कट जाएगा, बारह में से छः जाएगा, कितना बचेगा? जब बारह में छः जाएगा छः बचेगा। यहाँ कितना बचा? तीन, तीन में से एक जाएगा दो बचेगा, छब्बीस। क्लियर। तो देखिए टोटल छात्र बयालीस है, यहाँ से लेके यहाँ तक सोलह है। सुधा का जो क्रम है वो सोलहवां, यहाँ से लेके यहाँ तक सोलहवां है। तो अब यहाँ से लेके यहाँ तक कितने बचे? आप कहेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक छब्बीस बचे। टोटल छात्र बयालीस है, ठीक है, यहाँ से लेके सुधा का जो क्रम है सोलहवां है, तो सोलहवें के नीचे कितने छात्र बचे? छब्बीस छात्र बचे। आपसे पूछ रहा है कि उसका क्रम अंत से कितना होगा। अंत मतलब यहाँ से, प्रारंभ से तो दे रखा है सोलहवां है, यहाँ से अंत से कितना होगा? तो यहाँ अंत से आप जाएंगे यहाँ तक तो छब्बीस छात्र हैं, छब्बीस के बाद सत्ताईसवां ही तो होगा। ये तो छब्बीस छात्र वो हैं जो बचे हुए हैं, इन छब्बीस छात्र में सुधा का कोई स्थान नहीं है। छब्बीस के बाद जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे सत्ताईसवें पर, तभी तो सुधा का स्थान होगा। तो अंत से सुधा का जो स्थान है वो कौन सा है? सत्ताईसवां है। उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। डी ऑप्शन हो जाएगा आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर। क्लियर हो गई बात? किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सात स्टार चार स्टार तीन बराबर चार सौ सैंतीस, आठ स्टार छः स्टार चार बराबर छः सौ अड़तालीस, चार स्टार तीन स्टार छः बराबर क्या? देखिए ऐसे प्रश्न परीक्षा में बहुत पूछे जाते हैं, बहुत, ठीक है। तो इनको करने का तरीका सीख लीजिए। देखिए यहाँ पर क्या है, स्टार है, तो स्टार जब यहाँ पर दे रखा है तो इसकी जगह प्लस माइनस गुना डिवाइड कोई भी साइन अगर आप ले सकते हैं अपनी मर्जी से, लेकिन बस आपको आंसर लाना है, ठीक है।
अब मैं आपको एक चीज़ कहूँ, मैं और ये चीज़ मैं आपसे बार बार कहता हूँ कि रीजनिंग के प्रश्नों में अपनी निगाह को तेज रखिए, तेज निगाह रखिए अपनी, तेज निगाह, तेज निगाह रखेंगे तो पहचान लेंगे संख्या क्या है। देखिए तेज निगाह रखने का मतलब क्या है, सात चार तीन, सात चार तीन, सात चार तीन, मतलब जो संख्या यहाँ पर है वही यहाँ पर दे रखी है। आगे भी देखिए आठ छः चार, आठ छः चार, जो संख्या यहाँ है वही यहाँ पर है। समझ में आई बात, जो संख्या यहाँ थी वही यहाँ पर है, जो यहाँ थी वही यहाँ पर है, तो जो संख्या यहाँ पर है वही यहाँ पर आएंगी, लेकिन किस लॉजिक से आ रही है वो चीज़ आप देख लीजिए बस, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या है, सात है, चार है और तीन है, दे क्या रखा है चार सौ सैंतीस, यही तो दे रखा है। तो देखिए जो फर्स्ट है वो क्या दे रखी है आपकी लास्ट, ठीक है, जो फर्स्ट है वो लास्ट है, जो सेकंड है वो फर्स्ट है और जो लास्ट है वो बीच में दे रखी है। बात आई समझ में? वही रिलेशन यहाँ पर बना करके देखिए आप, क्या दे रखा है आठ छः चार बराबर में कितना है छः चार आठ। यहाँ क्या था, जो फर्स्ट है वो लास्ट था, तो यहाँ भी देखेंगे फर्स्ट वाला लास्ट होना चाहिए, बिल्कुल सही, फर्स्ट वाला लास्ट। यहाँ जो सेकंड वाला है वो कहाँ दे रखा बीच पे फर्स्ट में, तो सेकंड वाला देखेंगे यहाँ भी फर्स्ट में, बिल्कुल सही। जो लास्ट वाला है वो बीच में है, तो यहाँ पर भी लास्ट वाला बीच में, बिल्कुल सही। जो लॉजिक यहाँ पर है वही यहाँ पर बनना है, तो इसी लॉजिक को आप बना दीजिए। देखिए क्या दे रखा है आपको, दे रखा है चार तीन छः, बराबर में यही आएगा। देखिए जो फर्स्ट है उसे लास्ट करेंगे, तो जो फर्स्ट है मैं उसे लास्ट कर दूंगा, चार को मैं पहुंचा दूंगा लास्ट में, क्लियर। और जो बीच में है वो फर्स्ट में आएगा, तो तीन आपका बीच में है तो यहाँ फर्स्ट में आ जाएगा तीन, और छः लास्ट में ये बीच में आ जाएगा छः। तीन छः चार, तीन छः चार, देखिए किस ऑप्शन में, वही आपका आंसर हो जाएगा तीन छः चार, तीन छः चार ये दे रखा दोस्तों बी ऑप्शन में, बी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं प्रश्न सभी को बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। निगाह तेज रखिए, तेज वाली निगाह, संख्या को पहचानिए एक बार में, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों से संख्याओं का वह समूह ज्ञात करो जो नीचे दिए गए समूह से भिन्न है। दिया गया समूह, जो समूह आपको दिया गया है इससे क्या हो, भिन्न हो, इससे अलग हो। तो सबसे पहले जो समूह हमको दिया गया है इसको पहचानेंगे कि ये समूह दे क्या रखा है। तीन सात सौ, तीन सात और ये वन हंड्रेड है। अगर मैं देखिए क्या यहाँ पर रिलेशन बनाऊंगा, अगर मैं इस तीन को इस सात को जोड़ दूं, तीन प्लस सात दोनों को अगर मैं जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस। दोनों को जोड़ दूंगा दस हो जाएगा और दस का स्क्वायर करूंगा कितना हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा ये वाला। तो दोनों को जोड़ करके स्क्वायर कर दिया तो तीसरी संख्या आपको मिल गई, बिल्कुल सही। लेकिन इस समूह से क्या होना चाहिए, भिन्न होना चाहिए, ये कह रहा है। तो देखिए यहां पर मैं सॉल्व करूंगा, ग्यारह और बारह तेईस हो जाएगा, कितना हो जाएगा तेईस, और तेईस का स्क्वायर दोस्तों कितना होता है, तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कितना दे रखा है तीन सौ पैंसठ, ये सबसे भिन्न हो जाएगा। आगे पहले मैं चेक कर लेता हूँ। और तेरह सत्रह को जोड़ेंगे कितना होता है तीस होता है, और तीस का स्क्वायर करेंगे नौ सौ होता है, यहाँ नौ सौ दे रखा है। आगे देखिए एक और दो जोड़ेंगे तीन होता है, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ होता है, नौ आपको दे रखा है। आगे जोड़ेंगे छः और सात कितना होता है दोस्तों तेरह होता है, और तेरह का स्क्वायर करेंगे आप कितना होता है वन सिक्सटी नाइन। देखिए तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, बिल्कुल सही। तीन का स्क्वायर नौ होता है, बिल्कुल सही। तीस का स्क्वायर भी आपका नौ सौ होता है, बिल्कुल सही। तेईस का स्क्वायर आपका पाँच सौ उनतीस होता है, लेकिन दे कितना रखा है तीन सौ पैंसठ। तीस का स्क्वायर नौ सौ होता है, नौ सौ दे रखा है। तीन का स्क्वायर नौ होता है, नौ दे रखा है। तेरह का स्क्वायर one sixty nine, one sixty nine दे रखा है, लेकिन तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस होता है, यहाँ पाँच सौ उनतीस नहीं दे रखा। तो दिए गए समूह से भिन्न है वही आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ये आपका भिन्न है, ये अलग हो जाएगा चार ऑप्शन में से। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन है सात आठ सोलह तैतालीस क्वेश्चन मार्क यहाँ क्या आएगा। देखिए ऐसे प्रश्न बहुत परीक्षा में पूछे जाते हैं और ये प्रश्न बहुत बारी परीक्षा में पूछा गया। देखिए क्या रिलेशन है, सात से हो रहा है दोस्तों आपका आठ, सात से आठ हो रहा है, क्लियर। सात से आठ होने का मतलब क्या है, एक बढ़ रहा है आपका। आठ से सोलह हो रहा है, आठ से सोलह का होने का मतलब क्या है आपका आठ बढ़ रहा है। आठ में आठ जोड़ेंगे सोलह, सात में एक जोड़ा आठ, आठ में आठ जोड़ा सोलह, सोलह से दोस्तों कितना हो रहा है तैंतालीस। तो सोलह में कितना जोड़ेंगे कि तैंतालीस हो जाएगा। सोलह में कितना जोड़ रहे हैं आप कहेंगे सर सत्ताईस जोड़ दीजिए, सोलह में सत्ताईस जोड़ेंगे तैंतालीस हो जाएगा, क्लियर। लेकिन अब मैं यहाँ पर कितना जोड़ूं कि ये क्वेश्चन मार्क की संख्या मुझे पता चल जाए। यहाँ एक जोड़ रहा है, यहाँ पर आठ जोड़ रहा है, यहाँ पर सत्ताईस में यहाँ पर क्या जोड़ूं। तो देखिए जब फर्स्ट डिफरेंस से आंसर समझ में ना आए तो आप उसका सेकंड डिफरेंस कर सकते हैं। देखिए कैसे, अगर मैं इसको एक को देखूं तो ये क्या होता है, एक का क्यू जोड़ा गया है। आठ को देखूं तो मैं कहूंगा कि दो का क्यू यहाँ पर जोड़ रहे हैं। सत्ताईस को देखूं तो मैं कहूंगा कि तीन का क्यू जोड़ रहे हैं। पहले एक का क्यू जोड़ा गया, फिर दो का क्यू जोड़ा गया, तीन का क्यू जोड़ा गया। अब कितना जोड़ा जाएगा, आप कहेंगे सर चार का क्यू। चार का क्यू कितना होता है, चौंसठ होता है। तो तैंतालीस में चौंसठ जोड़ दीजिए, आंसर आ जाएगा। तैंतालीस में चौंसठ जोड़ेंगे, तीन और चार कितना हो जाएगा सात, छः और चार कितना हो जाएगा? दस, मतलब एक सौ सात। तो क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आएगा? एक सौ सात। एक सौ सात दे रखा है बी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर होगी दोस्तों बात? उम्मीद करता हूँ सबकी समझ में अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि 15 अगस्त 2006 को मंगलवार था तो बताइए कि 15 अगस्त 2007 को कौन सा दिन होगा। देखिए तारीख आपकी सेम है, यहाँ पर मैं कहूँगा 15 अगस्त, 15 अगस्त 2006 को, 2006 को कौन सा दिन दे रखा है? आपको दे रखा है मंगलवार का दिन, ठीक है, मंगलवार का दिन। और पूछ कब का रहा है? पूछ रहा है 15 अगस्त का, ठीक है, 15 अगस्त का। और कब का पूछा है? 2007 का, ठीक है, 2007 का कौन सा दिन होगा यहाँ पर ये आपको बताना है। देखिए तारीख आपकी सेम है, क्या हो रहा है, एक वर्ष आगे जा रहे हैं आप, 2006 से 2007 में जा रहे हैं और तारीख भी क्या है आपकी सेम। तो याद रखिए यहाँ पर सबसे पहले तो ये देखना है कि हमारा लीप वर्ष तो नहीं है। आप देखेंगे 2006 भी लीप वर्ष नहीं है, 2007 भी हमारा लीप वर्ष नहीं है, तो क्या होगा, साधारण वर्ष है ये भी, ये भी साधारण वर्ष है। तो आप साधारण वर्ष से दूसरी साधारण वर्ष में जा रहे हैं तो बस एक दिन आपको एक्स्ट्रा जोड़ देना है, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो मंगलवार में आप एक दिन एक्स्ट्रा जोड़ेंगे तो आपका जो सही आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा बुधवार। क्लियर। जब हमारा लीप वर्ष होता है यहाँ पर तब हमें उसमें कुछ अलग करना होता है, लेकिन जब हमारा लीप वर्ष नहीं है, साधारण वर्ष से साधारण वर्ष में जा रहे हैं तो बस एक जोड़ना है। अगर यहाँ पर हमारा लीप वर्ष होता या फिर यहाँ पर लीप वर्ष होता तब थोड़ा सा चेंज होता, बस ये ध्यान रखना है कि एक नहीं जोड़ना, उसमें दो जोड़ना होता है। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। उसमें क्या करना होता है, दो हमको जोड़ना होता है। क्लियर। जैसे कि मैं आपको बता दूं, अगर यहां पर प्रश्न में होता कि 15 अगस्त 2007 का बुधवार है और आपसे पूछ ले 15 अगस्त, 15 अगस्त 2007 का दे करके आपसे पूछ ले आपसे 2008 का कौन सा दिन होगा, यहाँ पर ये पूछ ले, ये प्रश्न में दे दिया जाए कि 15 अगस्त 2007 का बुधवार है और 15 अगस्त 2008 को कौन सा दिन होगा ये पूछा जाए, तो देखिए 2007 तो आपकी एक साधारण वर्ष है और 2007 के बाद में 8 में आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, लीप वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका ये लीप वर्ष, 2008 लीप वर्ष। लीप वर्ष वो होते हैं जो 4 से पूरे पूरे कट जाएं, तो 2008 4 से पूरा पूरा कट जाएगा। तो इसमें आप क्या करेंगे, एक दिन तो एक्स्ट्रा आप जोड़ते ही हैं। जब साधारण वर्ष से साधारण वर्ष में जाएं, चाहे लीप वर्ष में जाएं, एक दिन तो आपको जोड़ना ही है, उसमें तो कोई दोहराई नहीं है, उसमें कोई परेशानी नहीं है, एक दिन तो आपको जोड़ना ही जोड़ना है। लेकिन एक दिन और अधिक जोड़ना है। क्यों जोड़ना है? क्योंकि दोस्तों जब लीप वर्ष होगा तो इसमें फरवरी का महीना उनतीस का आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? वो एक दिन एक्स्ट्रा हो जाता है, उस एक्स्ट्रा दिन को हमें जोड़ना होता है। तो बुधवार में अब आप दो जोड़ दीजिए, बुधवार में दो जोड़ेंगे बृहस्पतिवार, फिर आ जाएगा शुक्रवार आपका सही आंसर। तो जितने भी स्टूडेंट हैं इस चीज़ में कंफ्यूजन होगा, अब नहीं होगा, अब तो अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। तो शुक्रवार आ जाएगा आपका, लेकिन हमसे जो प्रश्न में पूछा गया था वो सही आंसर है, बुधवार पूछा गया था, 2007 का पूछा गया, तो बुधवार हमारा सही आंसर है, बी ऑप्शन। ये मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिया है ताकि अगर लीप वर्ष दे दिया जाए तो आप उसमें गलती ना करें, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि बहत्तर प्लस सैंतीस बराबर छः हज़ार तीन सौ अट्ठाईस बहुत बड़ी संख्या है तथा चौवन प्लस तेरह बराबर चार हज़ार पाँच सौ चार बहुत बड़ी संख्या है, इकसठ प्लस तिरपन बराबर क्या होगा? बड़ी संख्या ही आएगी। देखिए मैं आपसे बार बार एक बात कह रहा हूं कि रीजनिंग के प्रश्नों में अपनी निगाहें तेज रखिए, तेज निगाहें रखेंगे रीजनिंग के प्रश्नों में तो जल्दी लॉजिक को पकड़ लेंगे। देखिए अब इस प्रश्न में क्या हो रहा है अच्छे से समझिए। यहां पर मैं कहूं कि बहत्तर प्लस सैंतीस बराबर आपको कितना दे रखा है, छः तीन दो आठ, यही तो दे रखा है। अब तेज निगाहें रखने का मतलब क्या है कि यहां से मैं जाऊं, पहली संख्या का रिलेशन इस पहली से बनाऊं, तो सात से क्या हो रहा है, छः हो रहा है, क्या हो रहा है, एक कम हो रहा है, माइनस कम, माइनस वन हो रहा है। फिर मैं दूसरी का रिलेशन दूसरी से बनाऊं, दो के बाद क्या हो रहा है दोस्तों, तीन हो रहा है, क्या हो रहा है, प्लस का वन, पहले माइनस वन हुआ फिर प्लस वन। अब यहां पर आ जाइए, तीन से क्या हो रहा है दोस्तों, दो हो रहा है, माइनस वन, सात से क्या हो रहा है, आठ हो रहा है, प्लस वन। तो क्या लॉजिक बना, minus one plus one minus one plus one. आई बात समझ में। उस फिर यहां पर देखिए क्या दे रखा आपको, चौवन प्लस तेरह बराबर चार पांच जीरो चार। लॉजिक बनाइए, पहले माइनस वन हुआ तो यहां पर भी देखिए क्या माइनस वन हो रहा है, पांच से चार हो रहा है, बिल्कुल सही है, माइनस वन हो रहा है। फिर प्लस वन हुआ तो देखिए यहां पर चार से पांच हो रहा है, बिल्कुल सही, यहां प्लस वन हुआ, यहां भी प्लस वन। एक से जीरो हो रहा है, क्या हुआ, माइनस वन। तीन से चार हो रहा है, प्लस वन। यहां जो लॉजिक लगा था बिल्कुल यहीं पर लगा है, minus one plus one minus one plus one minus one plus one minus one plus one, दोनों में सेम लॉजिक है, सेम लॉजिक फिर यहां पर भी आप लगा दीजिए बिना सोचे समझे। इकसठ प्लस तिरपन बराबर क्या आएगा, तो क्या करना है, माइनस वन पहले, तो छह में से एक घटा देंगे, माइनस का वन करेंगे, कितना आ जाएगा, पांच। माइनस वन के बाद क्या करना है, प्लस वन, तो एक में प्लस वन करूंगा कितना आ जाएगा, दो। भाई प्लस वन करूंगा, एक में एक जोड़ूंगा तो दो आ जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पर क्या करना है, minus one plus minus one plus one minus one. पाँच में मैं क्या करूँगा, माइनस वन, पाँच में से एक घटा दूंगा चार आ जाएगा। फिर मैं क्या करूँगा, plus one, clear, plus one, तीन में एक जोड़ूंगा चार आ जाएगा। अब देखिए किस ऑप्शन में, पाँच दो चार चार, पाँच दो चार चार पहले ही ऑप्शन में ये आपका सही आंसर हो गया। तो तीनों में हमने क्या किया, सेम लॉजिक लगा दिया, minus one plus one minus one plus one, minus one plus one minus one plus one, minus one plus one minus one plus one, same logic है तीनों में। उम्मीद करता हूं प्रश्न आप सभी को बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। और मैं जो बात आपसे बार बार कह रहा हूं कि रीजनिंग के प्रश्नों में अपनी निगाहों को तेज रखिए, संख्याओं को ध्यान से देखिए। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सोलह डिवाइडेड बाई चार बराबर चौहत्तर, इक्कीस डिवाइडेड बाई सात बराबर तैंतीस, इक्यासी डिवाइडेड बाई नौ बराबर निन्यानवे, तो पचपन डिवाइडेड बाई पाँच बराबर क्या। अब यहाँ पर डिवाइड का मतलब ये नहीं है कि आपको डिवाइड ही करना है, रीजनिंग में तो आप अपनी तरफ से भी लॉजिक लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या लॉजिक है, संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो लॉजिक आपके सामने है। देखिए कैसे, यहाँ पर मैंने क्या किया है कि एक और छः दोनों को अगर आपस में जोड़ेंगे तो आपको कितना मिलेगा, सात, तो सात यहाँ पर लिख दिया। ठीक है, बिल्कुल सही, दोनों को जोड़ के मैंने यहाँ लिख दिया। फिर मैंने क्या किया, चार से डिवाइड करूंगा, सोलह में कितनी बार जाएगा, चार बार, तो यहाँ चार को लिख दिया। नहीं बात आई समझ में, फिर से समझिए। देखिए यहाँ सोलह डिवाइडेड बाई चार बराबर कितना है, चौहत्तर है। देखिए मैंने यहाँ क्या किया, दोनों को जोड़ा, दोनों को जब मैंने जोड़ा तो क्या हुआ, सात आया, मैंने सात लिख दिया। फिर चार से डिवाइड किया सोलह को, चार से सोलह में डिवाइड देंगे चार बार जाएगा तो चार यहाँ लिख दिया। यहाँ पर क्या दे रखा है, इक्कीस डिवाइडेड बाई सात बराबर तैंतीस। यहाँ मैंने दोनों को जोड़ के लिखा था तो मैं यहाँ भी दोनों को जोड़ के लिखूंगा, दो और एक कितना हो जाएगा तीन, मैंने तीन लिख दिया। फिर क्या किया, दूसरी संख्या से पहली में डिवाइड करके यहाँ लिखा था तो सात से इक्कीस में डिवाइड करूंगा तीन बार जाएगा, फिर मैंने तीन यहाँ लिख दिया, जितनी बार डिवाइड किया उतना यहाँ लिख दिया। आगे भी देखिए सेम लॉजिक है या नहीं, इक्यासी डिवाइडेड बाई नौ बराबर कितना है, निन्यानवे। पहले मैं दोनों को जोड़ूंगा, आठ और एक कितना हो जाएगा नौ, मैंने नौ लिख दिया। फिर नौ से इक्यासी को कटाऊंगा, नौ बार जाएगा, नौ बार जाएगा तो मैंने नौ यहाँ लिख दिया। वही लॉजिक अब आप यहाँ लगा दीजिए। ठीक है, पहले तो दोनों को क्या करेंगे आप, जोड़ के लिखेंगे, पाँच और पाँच कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, दूसरी संख्या से पहली में डिवाइड करके यहाँ लिख देंगे। पाँच से डिवाइड करूंगा मैं, पचपन में ग्यारह बार जाएगा तो मैं ग्यारह यहाँ लिख दूंगा, तो दस ग्यारह ही आपका सही आंसर हो गया। दस ग्यारह दे रखा है डी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं, वीडियो को अपने फ्रेंड्स में, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि सभी की हेल्प हो सके। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।